Hello everyone, welcome back to my channel. आज की कहानी हमारी लालची समोसे वाली चुड़ैल की। एक गांव में रोहन नाम का एक व्यक्ति रहता था, जिसके पास एक ठेला था, जिसमें समोसे कचौड़ी रखकर गांव-गांव में घूम-घूम कर बेचा करता था। उसके समोसे इतने अच्छे होते थे कि आसपास के सभी गांव वाले उसकी तारीफ़ किए बगैर रह नहीं पाते थे और भर भर के समोसे लेते थे। रोज़ की तरह रोहन समोसे बेचकर शाम को अपने घर लौट आता था, मगर एक दिन कुछ समोसे बच गए और रात भी हो गई थी। तभी उसने सोचा कि आज तो थोड़े समोसे बच गए हैं और काफ़ी रात भी हो गई है, मुझे जल्दी से घर जाना होगा, मेरी पत्नी अकेली मेरी राह देख रही होगी। यह सोचकर समोसे वाला रोहन अपने घर जल्दी पहुंचने के लिए एक जंगल का रास्ता चुना और सोचा कि इससे मैं बहुत जल्दी से घर पहुंच जाऊंगा। अब रोहन अपने ठेले को जंगल की तरफ घुमाकर उस रास्ते से जाने लगा। रात का मौसम था, जंगल का रास्ता था, एकदम अंधेरा और सुनसान सड़क था। उस जंगल में पेड़ की वजह से और भी अंधेरा लग रहा था। तभी कुछ दूर जाकर रास्ते पर अचानक उसकी ठेला रुक गई और यह देखने के लिए रोहन जब ठेले के आगे की ओर गया तो उसने देखा कि एक चुड़ैल रास्ते पर लेटी हुई है। उसकी बड़ी बड़ी लाल लाल आंखें और उसके बड़े बड़े दांत और सफ़ेद कपड़ों में लिपटी हुई है। ठेले की टक्कर से चुड़ैल जाग गई और कहने लगी, अरे कौन है तू जो इस रास्ते से आ रहा है? तुझे पता नहीं कि यहाँ पर हम चुड़ैलों का राज है। क्या तू मरने के लिए यहाँ पर आया है? रोहन उसे देखकर डर के मारे कांपने लगा और भागने की कोशिश करता है।
मगर उसका पैर वहीं पर जमा हो जाता है। उसे लगता है कि वह भाग रहा है। chudail उसे अपने नज़रों से हवा में लटका देती है। रोहन कहता है, chudail जी chudail जी, मुझे छोड़ दो, मैंने क्या किया है आपका? chudail कहती है कि अरे मूर्ख, तूने मुझे सोते हुए जगाया है, इसीलिए तुझे हमेशा हमेशा के लिए सुला दूंगी। यह कहते हुए chudail उसे नीचे गिरा देती है और वह रोहन धड़ाम से नीचे गिर जाता है और कहता है, भगवान के लिए मुझे छोड़ दो। पर chudail तो chudail है, उसकी बात कहाँ माने। तभी अचानक chudail की नज़र उसके ठेले पर रखे समोसे की ओर जाती है और वह समोसों को उठाकर खाने लगती है। खाते हुए कहती है, वाह, अति आनंद आ गया, क्या समोसे हैं। और कहती है कि मैं इतने दिनों से मनुष्य को खाते खाते बोर हो गई थी, अब से यह समोसे रोज़ खाऊंगी। chudail रोहन से कहती है कि अरे यह समोसे तो बहुत ही स्वादिष्ट हैं, ऐसे समोसे तो रोज़ मेरे लिए यहाँ पर लाना, नहीं तो तुझे मैं कच्चा चबा जाऊंगी। यह कहकर chudail रोहन को छोड़ देती है और रोहन वहाँ से चला जाता है। घर पहुंचकर अपनी पत्नी को सारी बात बताता है और अगले दिन ज़्यादा समोसे बनाता है जिससे chudail को दे सके। रोहन अपने ठेले के ऊपर समोसे बेचने चला जाता है और शाम होते ही बहुत से समोसों को बचाकर उस chudail के पास लेकर जाता है। chudail रोहन को आते देख खुशी से नाचने लगती है और कहती है कि आ गया समोसे वाले, अगर तू नहीं आता तो तेरे घर जाकर तुझे और तेरी पत्नी को खा जाती। इस पर रोहन कहता है, नहीं नहीं chudail महारानी, मैं रोज़ आऊँगा और आपको समोसे दिए बिना नहीं जाऊँगा। वह लालची chudail समोसों को खूब खाती है और कहती है, ठीक है जाओ, कल इस समय आ जाना।
हाँ कर कर वहाँ से चला जाता है। रोज़ इसी तरह से रोहन खूब समोसे बनाकर उस chudail को दे आता है। ऐसे ही कई दिन बीत गए और रोहन का सारा सामान खत्म हो गया, जिससे chudail के पास समोसे ना ले जा सका। उस रात रोहन और उसकी पत्नी डर से सो भी नहीं पाए कि chudail कहीं आकर हमें खा ना ले। दोनों एक दूसरे को देखते हुए जग रहे थे। तभी अचानक आधी रात को वह chudail आकर उसके ठेले में बैठ गई और कहने लगी, अरे रोहन, कहाँ गए हो? इधर आओ, मुझे समोसे दो, नहीं तो तेरे घर के अंदर घुसकर तुझे खा जाऊंगी। रोहन chudail की आवाज़ से डर जाता है और धीरे से दरवाज़ा खोलकर देखता है। तभी chudail उसके दरवाजे के बाहर उल्टा सर करके लटकी रहती है। उसे ऐसे देखकर रोहन और उसकी पत्नी डर जाते हैं और कहते हैं, chudail महारानी, हमारा सारा सामान खत्म हो गया था, इसीलिए आपके लिए समोसे नहीं ला पाए। chudail उनकी बातों को सुनकर कहती है, ठीक है, मैं तेरे लिए ढेर सारा सामान अभी देती हूँ और तू मेरे लिए रोज़ समोसे लाकर देना। यह कहकर chudail तुरंत अपने छड़ी घुमाई और वहाँ पर ढेर सारा सामग्री इकट्ठा हो गई। अब रोहन रोज़ इसी तरह खूब समोसे बनाकर गांव-गांव बेचता और शाम को उस लालची chudail के पास ले जाता और वह chudail खूब समोसे खाकर रोहन से बात करती। अब रोहन और chudail दोनों दोस्त बन गए और ज़्यादा समोसे बेचने से रोहन भी काफ़ी अमीर हो गया। हेलो, आगे और भी ऐसी कहानियाँ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।